sidharth Shukla और soniaa rathee का much awaited show broken but beautiful 3 finally out हो चुका है। sidharth shukla फैंस के ऑफ कोर्स एक्सपेक्टेशंस पर खरे उतरे हैं। वहीं soniaa rathee ने भी फैंस को ज़्यादा डिसअपॉइंट नहीं किया है, उन्होंने भी यहाँ पर डिसेंट परफॉर्मेंस दी है। सबसे पहले बात करते हैं ब्रोकन बट ब्यूटीफुल की बेस्ट चीज़ की, जो था इसका म्यूज़िक। ब्रोकन बट ब्यूटीफुल का इतना सोलफुल म्यूज़िक था कि आप उस म्यूज़िक में बह जाएंगे। लिरिक्स, जिस तरह से म्यूज़िक को कंपोज किया गया है, बैकग्राउंड में जिस तरह से म्यूज़िक खुल जाता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। sidharth और सोनिया और ईहान भट्ट तीनों की परफॉर्मेंसेस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। sidharth को जो कहा गया उन्होंने वो काफ़ी अच्छे से किया, सोनिया को जो कहा गया उन्होंने भी वो काफ़ी अच्छे से किया, जबकि सोनिया थोड़ी थोड़ी सी बॉलीवुड एक्ट्रेस नरगिस फाखरी की याद दिला रही थी। वहीं ईहान भट्ट को यहाँ पर करने के लिए कुछ ज़्यादा दिया नहीं गया। बात करते हैं इस शो में कमी क्या थी। सबसे पहले तो इस शो में कमी थी जो एक बेसिक चीज़ होनी चाहिए स्टोरी की। एक लव स्टोरी में बहुत चीज़ें मैटर करती हैं, लेकिन इस लव स्टोरी में कैरेक्टर्स तो थे, लेकिन उन कैरेक्टर्स का जो बिहेवियर था वो वैसा क्यों था, इसका कोई लॉजिक रीज़न नहीं था। sidharth shukla क्यों शुरू में गुस्से में नजर आते हैं, agastya rao इतना कबीर सिंह वाले मोड में क्यों घूमते हैं, इसका कोई लॉजिकल रीज़न नहीं दिया गया। Rumi जब ईहान भट्ट के कैरेक्टर से ईशान से प्यार करती है तो वो बार बार दूसरे लड़कों के पास क्यों जा रही है? अगर वो ईशान को जलाना चाहती है तो वो दूसरे लड़के के पास जाती है और उसके साथ वन नाइट स्टैंड करती है, और जब उसे ईशान मिल जाता है तो उसे वही वन नाइट स्टैंड वाला लड़का चाहिए होता है। तो ये तो क्लीशे स्टोरी हो गई, हर लव स्टोरी में यही होता है, इसमें कुछ नया देखने को नहीं मिला है। एक्टर्स को जितना राइटिंग में, जितना स्क्रिप्ट में लिख के दिया गया है, उन्होंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है। काफ़ी अच्छे से वो स्क्रीन पर लेकर आए हैं, काफ़ी अच्छे से लोगों को वो अपने इमोशंस फील करवा पाए हैं। वहीं sidharth shukla की एफर्टलेस एक्टिंग का तो कुछ कहा ही नहीं जा सकता है, वो हमेशा से ही एक बेहतरीन actor रहे हैं, उनकी एक्टिंग पर तो कमेंट करना बनता भी नहीं है। वहीं soniaa rathee इस शो में एक फ्रेशनेस लेकर आई, सब कुछ काफ़ी अच्छा था, बस अगर एक शो में स्टोरी ही ना हो तो उसके अलावा कुछ बच नहीं जाता है। ऑलरेडी ये एक रोमांटिक शो था जो कि हर किसी को इंटरेस्ट नहीं कर पाता है, लेकिन शो के शुरू के एपिसोड्स आपका इंटरेस्ट बनाए रखने में कामयाब नहीं होते हैं, एक्सेप्ट फॉर दोनों एक्टर्स की जो एक्टिंग है वो, लेकिन वो एक्टर्स के जो कैरेक्टर्स है वो इतने ज़्यादा स्ट्रांगली लिखे नहीं गए हैं, स्क्रीन प्ले काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है। ये एक डिसेंट शो है, आप इस शो को जाइए, देखिए, खुश रहिए, लेकिन कुछ स्टोरी वाइज एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए कि कोई बहुत ही अलग लव स्टोरी होने वाली है। वही क्लीशे लव स्टोरी है जो हमने देखी हुई है, बस उसको एक अलग पैकेजिंग के साथ, अलग एक्टर्स के साथ दर्शाया गया है। वहीं अगर हम broken but beautiful season 1 और 2 की स्टोरी से कंपेयर करें तो उसके मुकाबले तो इसकी स्टोरी कहीं पर भी स्टैंड नहीं करती है।
एक्टर्स ने अच्छा परफॉर्म किया है, लेकिन पिछले सीजन्स के कंपैरेटिवली जो स्टैंडर्ड सेट हो चुका है उस स्टैंडर्ड पर ये खरा नहीं उतर पाया है शो। sidharth shukla का जो कैरेक्टर था agastya rao का, उनका जो दिखाया था प्रोफेशन थिएटर, उसके साथ भी काफ़ी ज़्यादा खेला जा सकता था। ये जो पूरा का पूरा शो है वो एटलीस्ट 10 एपिसोड का तो नहीं होना चाहिए था। इस शो को 6 एपिसोड्स में भी निपटाया जा सकता था। तो ओवरऑल कंक्लूजन यही निकलता है कि sidharth shukla के लिए आप ये शो देख सकते हैं, क्योंकि वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डैशिंग और कूल लग रहे हैं और उनकी डिफरेंट पर्सनालिटीज़ भी हमें देखने को मिलती रहती है। वहीं सोनिया भी काफ़ी ज़्यादा प्रिटी लगी है। वही वो एक रिच फैमिली का कैरेक्टर है तो उनको तो प्रिटी लगना ही था, परफॉर्मेंस भी डिसेंट थी। तो एक्टर्स के लिए ये शो देखा जा सकता है, गाने के लिए ये शो देखा जा सकता है, लेकिन अगर आप स्टोरी के लिए ये शो देखने जा रहे हैं तो ये शो आपके लिए नहीं बना है। प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आपको broken but beautiful 3 कैसा लगा।